उत्तराखंड के चंपावत जिले से तेंदुए की दहशत की खबर सामने आई है। आपको बता दें, ये मामला चंपावत जिले के बाराकोट का है, जहां रविवार रात तेंदुए ने रिघाव गांव के रहने वाले एक व्यक्ति की बकरियों को अपना निवाला बना लिया। इस घटना के बाद से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। जानकारी के मुताबिक रविवार को बाराकोट के रिघाव गांव में त्रिलोक सिंह की बारह बकरियों को तेंदुए ने अपना निवाला बना लिया, जिससे पीड़ित परिवार को भारी आर्थिक नुकसान हुआ है। बता दें, बकरियों का शोर सुनकर जब ग्रामीण बकरियों के बाड़े में पहुंचे तो तेंदुआ वहीं मौजूद था। ग्रामीणों ने तेंदुए को बाड़े में बंद कर दिया, लेकिन मौका देखकर तेंदुआ रोशनदान के रास्ते से निकलकर जंगल की ओर भाग गया। इस बारे में बात करते हुए ग्रामीण हयात सिंह ने बताया कि शनिवार रात को भी तेंदुए ने छह बकरियों को अपना निवाला बनाया था। साथ ही उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में लंबे समय से तेंदुए का आतंक है। ग्राम प्रधान नेहा अधिकारी ने कहा कि कई बार वन विभाग से पिंजरा लाकर तेंदुए को पकड़ने का अनुरोध किया गया है, लेकिन वन विभाग इस ओर ध्यान ही नहीं दे रहा है। बता दें, घटना के बाद से पूरे क्षेत्र में डर का माहौल है। ग्रामीणों का कहना है कि इस तरह विभाग की लापरवाही से क्षेत्र में जनहानि भी हो सकती है। गौरतलब है कि पिछले एक सप्ताह से क्षेत्र में मूसलाधार बारिश हो रही है, जिससे वन्य जीव आबादी के पास आ जा रही हैं।